हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Allahabad study में। आज हम आपको UP triple S C J E दो हज़ार अठारह के अपडेट के बारे में बताएँगे, क्योंकि कुछ अभ्यर्थी जो है यूपी ट्रिपल एस सी गए थे और उन्होंने सचिव जी से जेई 2018 के Result के बारे में जानकारी मांगी। तो उन्होंने क्या जानकारी दी है उसको हम इस वीडियो में आपको डिटेल से बताएँगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं कि UP triple S C J E दो हज़ार अठारह का Result के क्या-क्या बारे में सचिव जी ने बच्चों को बताया। देखो, सबसे पहले कि Result कब तक जारी होगा। जब बच्चों ने ये पूछा उनसे कि सर Result कब तक जारी होगा, तो उन्होंने कहा कि Result को लेकर के अभी काम चल रहा है। सबसे पहले Result जारी किया जाएगा एएसओ का, एएसओ के बाद जा कर के जेई 2018 का Result जारी होगा। क्योंकि आप जानते हैं कि जेई 2018 के Result की जो डीवी है वह तीन बार कट ऑफ आ गई है। तीसरी कट ऑफ आने के बाद जाकर के डीवी ख़त्म हुई है। तो इसमें काफ़ी टाइम लग रहा है और इसका Result जो है जुलाई महीने तक जारी हो पाएगा। उन्होंने कहा कि हम 20 जुलाई के आसपास यूपी ट्रिपल एस सी जेई 2018 का Result जारी कर पाएँगे। इससे पहले उन्होंने कहा कि हम एएसओ का Result पे काम कर रहे हैं, साथ ही साथ यूपी ट्रिपल एस सी जेई के Result पर भी काम चल रहा है। लेकिन चूँकि इसमें दो तीन बार डीवी हो चुकी है, इसलिए इसको लेकर के थोड़ा सा टाइम लग रहा है, लेकिन किसी भी हाल में हम जुलाई महीने में इसका Result जारी कर देंगे। इसके बाद जब अभ्यर्थियों ने पूछा कि सर इसकी फाइनल कट ऑफ क्या रहेगी, तो उन्होंने सही सटीक जवाब देने से मना कर दिया। लेकिन एक अनुमान के अनुसार जो डिपार्टमेंट ठीक ठाक हैं उनकी कट ऑफ 650 प्लस माइनस 20 रह सकती है। जो अच्छे डिपार्टमेंट हैं उनकी कट ऑफ जो है छः सौ प्लस छः सौ पचास प्लस माइनस बीस रह सकती है। इसके अलावा और भी जो वैकेंसीज हैं उसमें आप जान लीजिए कि जो कट ऑफ आई है उससे तीस चालीस, जो कट ऑफ डीवी के लिए है उससे तीस से चालीस नंबर के बीच जिसका है वह इस बार इस वैकेंसी में पूरी तरीके से उम्मीद कर सकता है। क्योंकि आप जानते होंगे यह वैकेंसी 2016 वाली जेई की वैकेंसी बिल्कुल अलग है। 2016 वाली वैकेंसी का मोटो साथ साथ उसमें केवल दो डिपार्टमेंट थे और उसमें किसी भी प्रकार की किसी ने डीवी को स्किप नहीं किया था। लेकिन चूँकि उसमें केवल 2016 में सिंचाई, और आवास विकास, दो प्रकार के दो डिपार्टमेंट थे। अब दो हज़ार अठारह वाले वैकेंसी में सिंचाई भी है, आवास विकास भी है। अब जो अभ्यर्थी इन डिपार्टमेंट में हो गए हैं वह दोबारा इसमें फॉर्म को इसमें नहीं जाएँगे। इसलिए जो इस वाले वैकेंसी में डीवी के समय बहुत से अभ्यर्थियों ने डीवी को स्किप कर दिया था। साथ ही साथ एक नया ट्रेंड जो आया था इस बार कि कुछ अभ्यर्थी जो है, जो ऑलरेडी कहीं सेलेक्ट हैं, उन्होंने डिपार्टमेंट को स्किप किया है। तो आप जान लीजिए अधिक से अधिक जो कटाव जाएगी वह पीडब्ल्यूडी और आरईडी की जाएगी, क्योंकि अधिकतर अभ्यर्थियों ने इन्हीं दो को केवल भरा है, बाकी को उन्होंने छोड़ दिया है। यानी पीडब्ल्यूडी और आरईडी की कटाफ अधिक जा सकती है। इसके अलावा अन्य जो डिपार्टमेंट है उनकी कटाफ अधिक जाने की संभावना नहीं है। सबसे कम जो कटाफ जाएगी वह सिंचाई विभाग की जाएगी। और इस वाले में भी इशू जो है, एक इशू है कि 21 साल 18 साल वाला है और पोस्ट भी काफ़ी हज़ार के प्लस पोस्ट है, इसलिए कटाफ का वेरिएशन बहुत ज़्यादा इसमें होने वाला है। और जितना लोग उन उम्मीद लगा रहे हैं कि पिछली बार जिस तरह से दो हज़ार सोलह में कटाफ गई थी इतना कटाफ जाएगी, तो इस तरह के कटाफ जाने की कोई भी संभावना नहीं है। इस वैकेंसी को और 2016 की वैकेंसी को आप कंपेयर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि दोनों का प्रक्रिया, दोनों का सिलेबस तो भी अलग था, साथ ही साथ दोनों के वैकेंसीज को लेकर भी अलग-अलग इशू थे, इसलिए दोनों की कट ऑफ को आप कंपेयर नहीं कर सकते हैं। और इसकी जो कट ऑफ होगी वह चौंकाने वाली कट ऑफ रहेगी, आप ये देख लीजिएगा। तो मैंने कहा ना कि पीडब्ल्यूडी और आरईडी की कट ऑफ अधिक जाएगी, क्योंकि जितने भी अभ्यर्थी चाहे वो रेलवे में हो चाहे वो कहीं पर डिपार्टमेंट में हो, उन्होंने केवल डीवी में जब डीवी कराने आए थे वहाँ पर साफों साफ उन्होंने बोल दिया था कि अगर जो अभ्यर्थी डीवी को डीवी में डिपार्टमेंट को स्किप करना चाहते हैं वो उस डिपार्टमेंट के आगे लिख देंगे नॉट इंटरेस्टेड. जैसे बहुत अभ्यर्थी थे जो सिंचाई विभाग में ऑलरेडी थे तो उन्होंने सिंचाई विभाग के आगे लिख देते थे वो लोग नॉट इंटरेस्टेड, यानी हम इसमें इंटरेस्टेड नहीं हैं, यानी वह इस वैकेंसी की इस वैकेंसी में इस डिपार्टमेंट को नहीं चाहते हैं। इसलिए केवल केवल अधिकतर अभ्यर्थियों ने पीडब्ल्यूडी और आरईडी को चुना है, इसलिए इसी कट ऑफ जो है ज़्यादा अधिक जाने की संभावना है। बाकी अन्य डिपार्टमेंट की कट ऑफ उतना अधिक नहीं जाएगी जितना लोग अनुमान लगा रहे हैं। और इसके बाद और फाइनल कट ऑफ जो एक्चुअल कट ऑफ है वह Result के साथ ही जाएगी, और Result मैंने बता दिया कि आपको 20 जुलाई के आसपास जारी कर दिया जाएगा। अब अगली जानकारी ये है कि Result देने में इतनी देरी क्यों हो रही है। तो सचिव जी ने बताया कि चूँकि इसमें तीन चार प्रकार के इशू हैं। पहली बात तो पहले जब डीवी करा लिया गया था तो उसमें कुछ अभ्यर्थी जो है बीटेक वाले आ गए थे, जिनको बाहर किया गया और साथ ही साथ जो आरक्षित पद हैं उनके सापेक्ष अभ्यर्थी नहीं मिले थे, इसलिए कटाफ गिरा करके सेकंड लिस्ट जारी की गई। जब सेकंड लिस्ट जारी की गई उसके बाद भी कुछ डिपार्टमेंट के कुछ जो ब्रांचेज हैं उससे कैंडिडेट नहीं मिले, तब थर्ड लिस्ट जारी कर दी गई। तो इसको लेकर के अलग अलग लिस्ट जारी होने से अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ गई है और अब डाटा अपलोड करने में, डाटा मैच करने में थोड़ा टाइम लग रहा है। साथ ही साथ Result देरी होने का एक कारण ये भी है कि आचार संहिता में थोड़ा सा काम स्लो हुआ है और इसके साथ साथ एएसओ का भी काम चल रहा है। और आप देख रहे होंगे इस समय कम से कम चार से पाँच भर्तियों के नोटिफिकेशन या तो फॉर्म ऑनलाइन आवेदन ख़त्म हो चुके हैं या फिर चल रहे हैं। तो जैसे आपने देखा होगा कि जेई दो हज़ार चौबीस का भी ऑनलाइन आवेदन चल रहा है, यानी इन सब के इशू के कारण जो है इतनी देरी हो रही है। और दूसरी बात यह है कि जेई दो हज़ार अठारह के Result में इक्कीस साल और अट्ठारह साल का इशू है, इसके लिए Result को बनाने में थोड़ा सा देरी हो रही है। साथ ही साथ कम से कम आठ से दस डिपार्टमेंट हैं, सब डिपार्टमेंट की कट ऑफ अलग अलग जाएगी। तो इन सब और इसीलिए चूँकि आप जानते हैं कि सब डिपार्टमेंट की कट ऑफ अलग आ जाएगी, सबका अलग अलग कट ऑफ बनाना पड़ रहा है, यानी कई प्रकार की समस्याओं के कारण इसका Result में देरी हो रही है। लेकिन आप ये जान लीजिए कि उन्होंने कहा कि जेई 2018 का Result हम जुलाई महीने में किसी भी हाल में जारी कर देंगे, क्योंकि सबसे पहले उन्होंने कहा कि सबसे पहले हम एसओ का Result जारी करेंगे जून के लास्ट में और जुलाई में जेई का Result जारी कर देंगे। उसके बाद ये दो Result जारी होने के बाद हम आगे पेट 2024 की तैयारी शुरू करना है। और इसके अलावा जो भी जिसके फॉर्म भर गए जिन भर्तियों के, उनके बारे में भी अपडेट लेना है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जितने भी पेंडिंग Result है हम हर महीने एक या दो Result जारी करेंगे। और जेई 2018 में भी कुछ बीटेक वाले जो है फॉर्म को भर दिए थे और डीवी कराने चले गए थे, लेकिन जब वो डीवी कराने गए तो उनको बाहर कर दिया गया। इसीलिए आपने देखा होगा सेकंड लिस्ट जारी कर दी गई है, का जारी की गई थी, उसमें उनको डीवी में बैठने नहीं दिया गया था। उनको बाहर से ही जब उनका डॉक्यूमेंट देखा गया कि वो बीटेक होल्डर हैं तो उनको भगा दिया गया। इसलिए जो 2024 में जो अभ्यर्थी बीटेक वाले हैं वह जेई 2024 का फॉर्म ना भरें, क्योंकि इससे उनका समय, पैसा, मानसिकता से सब कुछ बर्बाद हो जाएगा।
ऐसा अगर उनको नहीं पता है तो एक बार वो आयोग चले जाएँ, आयोग जा कर के आयोग में पता कर लें कि जे दो हज़ार अठारह की जो लेट हो रहा है या जो इशू आ रही है, उनको डी के समय भगा दिया गया था, क्योंकि पहले कटाफ जारी की गई तो उसमें तो था नहीं कि कौन डिग्री है कौन डिप्लोमा। लेकिन जब डी हुई तो उसमें पता चल गया कि ये लोग डिग्री आए थे, इसलिए इनको हटा दिया गया। उसके स्थान पर नए बच्चों को डिप्लोमा होल्डर को इसमें लिया गया, इसलिए इस वैकेंसी में थोड़ा सा देरी हो गई। और अब लेकिन अब बहुत देरी नहीं होने वाली है, आपको अगले महीने जुलाई मंथ में इसका Result आपको देखने को मिलेगा। सो थैंक यू, धन्यवाद। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर लाइक करते रहिए। Thank you.